नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। बात करूंगा ओमान ने 10 कंट्रियों के लिए फ़्लाइट को बंद कर दिया गया है। कितने तारीख को बंद बंद किया गया, ऑलरेडी वो बंद था और इसको मतलब एक्सचेंज बढ़ा दिया गया, तो पूरा डिटेल आपको बताऊंगा। साथ ही Oman airport के बारे में बात करूंगा, क्या अपडेट है पूरा डिटेल इस वीडियो में शेयर करूंगा। चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर दे, साथ ही वीडियो को लाइक कर दे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ओमान ने तो 10 कंट्री, आपको मालूम होगा ओमान की सुप्रीम कमेटी ने आज तकरीबन 10 से 20 दिन पहले एक आर्टिकल आया था टाइम ऑफ ओमान में कि ओमान ने 10 कंट्रियों का मतलब वहाँ पे इंटरनेशनल फ़्लाइट को उन कंट्रियों के लिए बंद कर दिया। तो ये आपको मालूम होगा बहुत सारी, जैसे आप सऊदी अरबिया के लिए इंडिया से जाना चाहते हो तो इंडियन इंडियन का फ़्लाइट बंद किया गया है ना। इसी तरह ओमान सरकार ने भी 10 कंट्रियों का फ़्लाइट बंद कर दिया गया था। अगर जो बात करें तो उन्होंने कहा मतलब इसको बढ़ा दिया गया और 10 कंट्री की बात करें तो यहाँ पे उन्होंने कहा दो वीक के लिए। पहले उन्होंने कहा था कि जब तक हम कोई नोटिफिकेशन नहीं देंगे जब तक ये बंद रहेगा, लेकिन उन्होंने अब ये कहा है कि हम 25 मार्च, जी हाँ 25 मार्च तक इसको क्लोज रखेंगे 10 कंट्रियों की जो इंटरनेशनल फ़्लाइट के लिए। उसमें आपको बता दें कि वो सब ज़्यादातर अफ्रीकी कंट्री हैं, अफ्रीकी कंट्री है और नॉर्थ अफ्रीका की जो ब्राज़ील हो गया और बहुत सारी कंट्रियों हैं, वो सब कंट्रियाँ हैं जहाँ पे मतलब नया वायरस आया था। नया वायरस आपको मालूम होगा, जब से नया वायरस आया मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, जिसके लिए बहुत सारी कंट्रियों में इंटरनेशनल फ़्लाइट को बहुत कुछ कंट्रियों के लिए जहाँ मतलब वो वायरस फैला है वहाँ बंद किया गया। अगर जो बात करें यहाँ पे तो आपको तो कि यहाँ पे जैसे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जैसे इन दस कंट्रियों में जो रहते हैं, जो दस कंट्रियों में रहते हैं वो दूसरे किसी कंट्री में दूसरे किसी कंट्री में वो चौदह दिन का क्वारंटीन करके फिर ओमान आ सकते हैं। मतलब यहाँ पे बाकायदा दिया गया है, कोई उसमें वो नहीं होगा। अगर जो आप जैसे सऊदी अरबिया के लिए मान लीजिए इंडिया से सऊदी अरबिया जो लोग जाते हैं वाया फ़्लाइट करके जाते हैं ना, तो उसी तरह रूल है यहाँ पे भी। अगर जो बात करूँ ओमान इंडिया फ़्लाइट को तो आपको बता दूँ यहाँ पे ओमान इंडिया और बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल की फ़्लाइट पे कोई असर नहीं पड़ने वाला। बाकी और किसी मतलब ये इनकी इस ज़्यादातर देखें तो भाई इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया, पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, ज़्यादातर मतलब उसके बाद फिलीपीन ही हो गए। फिलीपीन लोग के लोग यहाँ पे मतलब ज़्यादातर पॉपुलेशन ओमान की देखें तो नंबर वन पे तो बांग्लादेश के हैं, उसके बाद इंडियन है, फिर पाकिस्तानी है, तो ज़्यादा पॉपुलेशन यही इधर की है। लेकिन आपको कि इसमें कोई फ़्लाइट की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, कंटिन्यू जिस तरह चल रही है इस तरह इसी तरह ऑपरेट कर रहे करती रहेगी कि चारों कंट्रियों की और बाकी सारे बहुत सारी कंट्रियों की भी ऑपरेट कर रही है। लेकिन मेन तो यही चार कंट्री है ना, क्योंकि यहाँ से आदमी यहाँ के ओमान में ज़्यादा है तो लाजमी फ़्लाइट भी ज़्यादा ऑपरेट कर रही है। और कोई क्वेश्चन होगा, बहुत सारे लोग मतलब ये कहते हैं कि ओमान का फ़्लाइट बंद है इंडिया में, मतलब बहुत सारे लोगों को जिनके पास मतलब एजेंट के थ्रू वीज़ा लिए हैं, तो ओमान का फ़्लाइट बिल्कुल नहीं बंद बंद किया गया। ये तो बस अब एजेंट आपको मतलब धोखे से चूतिया बना रहा है बस, और कोई वो उसमें वो सच्चाई ही नहीं है। और कोई क्वेश्चन होगा तो वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करिएगा। तो वीडियो अच्छा लगा और लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार।